मरपन करें भार्टिय संसद और समीधान के प्रतिय पार श्रधा रखने वाले माननिय प्रधान मंत्री जी महराश्ट्री की जनता आपकी इरणी है सावित्री बाई फुले जिनकी वजह से आज इस मंच पे हम निवेधन कर पा रहे है आपने और राज्य सरकार ने इस विद्याले को समारक के रूप में तब्दील करके हमेशा के लिए चिरंतन स्मृति में परिवर्तित कर दिया है मैं अनुरोध करती हूँ हमारी टेकनिकल टीम से कि वे इन परियोजनाओं की जानकारी देने वाली डॉक्यमेंटरी दिखाए मारनिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के दूरदर्शी नित्रित में भारत 2047 तक एक विक्सित राष्ट्र बनने की ओर बेजी से अग्रिसर है इसी दिशा में आज यश्यस्वी प्रधान मंत्री महराष्ट्र में लगभग 11,240 करोड रुपे की विबिन परियोजनाओं का उद्गाटन और भूमी पूजन करेंगे साथ ही एक महत्रपून धरोहर राष्ट्र को समर्पित करेंगे ये परियोजनाएं ना सिर्फ महराष्ट्र में व्यापक बतलाव लाएंगी बलकी विकास को नई उचाईया देंगी हजारों नए अफसर पैदा करेंगी और लाखों नागरिकों के जीवन स्तर में सुधार लाएंगी भारत सरकार की ऐसी ही एक महत्वकांग्शी परियोजना है मेट्रो रेल 2014 में भारत के सिर्फ पाँच शहरों में मेट्रो थी आज 23 शहरों में मेट्रो है आज इन 23 शहरों में 988 किलोमीटर का मेट्रो नेट्वर्क आपरेशनल है जबकी 985 किलोमीटर की नई परियोजनाएं निर्माना धीन है यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नित्रित में पुरे मेट्रो के विबिन्द चड़नों का अभूत पूर्व गती से निर्मान हुआ है जिसने पुरे वासियों के जीवन को सुगम बनाया है इसी कड़ी में डिस्ट्रिक्ट कोट से स्वारगेट तक 3.62 किलोमीटर का भूमिगत मार्ग बनकर तयार है जिसमें कजबा पेट, मंड़ाई और स्वारगेट जैसे 3 भूमिगत स्टेशन परिचालन के लिए तयार है साथ ही स्वारगेट से कात्रज तक 5.46 किलोमीटर लंबे भूमिगत विस्तार को भी मन्जूरी मिल चुकी है इन नए स्टेशनों के विस्तार से समय की बज़त होगी और रोजगार के नए अफसर पैदा होंगे आज माननिय प्रधानमंत्री जीद्वारा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से स्वारगेट तक के इस महतोपून कोरिडोर का उधाटन और स्वारगेट से कात्रज भूमिगत लाइन का भूमी बूजन किया जा रहा है बिटकिन इंडस्ट्रियल पर योजना छत्रपती संभाजी नगर में 6,400 करोड रुपए की लागत से शुरू की गई है जिसमें 60 प्रतिशत और द्योगिक एवं 40 प्रतिशत आवासीय, व्यवसाइक और अन्यगतिविधियों के लिए आवंटित है इससे शेत्र में रोजगार और निवेश को बढ़ावा मिलेगा, कौशल विकास मद्बूत होगा और महराश्ट्र एक वैश्विक निवेश कंतव्य के रूप में उभरेगा आज प्रतान मंत्री बिटकिन पर योजना राश्ट्र को समर्प्रित करेंगे सोलापुर हवाई अड़े का 65 करोड रुपै की लागत से विकास हुआ है जो प्रतिवर्ष 4,10,000 यात्रियों के अवागमन की सुविधा प्रदान करेगा इससे परेटकों, व्यापारियों और निवेशकों के लिए यहाँ आना अधिक सुलब हो जाएगा आज प्रदान मंतरी श्रीन नरेंद्र मोदी जी द्वारा सोलापुर एärपोर्ट का उदगाटन किया जा रहा है श्रीमती क्रांती जोती सावित्री बाई फुले और महात्मा जोती राव फुले द्वारा पुने के भिडेवाडा में भारत वर्ष की पहली बाली का विद्यालाई की स्थापना की गई थी जिसकी स्मृती में भीडेवाडा में एक भविस मारक का निर्मान किया जा रहा है इस एधियासे के मारत में मल्टी पर्पस हॉल, गैलरी, होलोग्राफी, वर्चुल रियालिटी शो और आडियो विडियो हॉल बनाया जाएगा इस महत्व कांग्शी स्मारक का भूमी पूजन भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलो द्वारा किया जा रहा है ये परियोजनाएं महराश्ट्र के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक परिद्रिश्य में बदलाव लाएंगी जो राज्ज को आत्म निर्भर और सम्रिध बनाने की दिशा में एक बड़ा कदम होगा राइवर्स के बारे में सोचा होगा प्राइवर्स जैसे लोग जिनके पास औहदा है न सक्ता है न पैसा है न संख्या है ऐसे व्यक्तियों के लिए जब आप आश्वासन लेके जाते हो तब आपके बड़े इनसान होने का परीशे मिलता है हमारे आदरणिय प्रधान मंत्री जी ने गद दस साल में चाहे वो विश्व कर्मा योजना हो या सोलापूर के मजदूरों के लिए तीस हजार घरों का निर्माण अपनी हर बात से श्रमजीवी वर्ग के प्रती अपार समवेदन शीलता का परिचे दिया है अंतिम व्यक्पंती में खड़े व्यक्ती तक कुछ बुनियादी आश्वासन पहुचाने के लिए जिन्होंने अपना हर लमहा हर क्षण काम में लगाया है और जिनकी भावगता ठोस कृतिशिल करुणा में रुपांतरित हुई है वे हिंदुस्थान के आदरणीय प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोधी जी आप देश के करोडों मेहनतकश लोगों की उम्मीद हो आश्वासन हो मैं अनुरोध करती हूँ माननीय प्रधान मंत्री जी से कि वे अपने प्रेरक विचारों से हम सब का मार्क दर्शन करें नमस्कार महाराष्ट के गवर्नर स्रीपी राधा कृष्णन जी महाराष्ट के लोकप्रिय मुख्यमंत्री स्रिमान एकनाथ छिंदे जी उपंबुख्यमंत्री देवेंदर फडनविश जी अजीत पवार जी पूने के सांसत और मंत्री परिशत के मेरे युवा साथी भाई मुरलिधर केंदर के अन्य मंत्री जो वीडियो कांट्रोंस से जुड़े हुए है महाराष्ट के सभी वरिष्ट मंत्री गण भी मेरे सामने मुझे दिखाई दे रहे है सांसत गण, विदायक गण और इस कारकम से जुड़े सभी भाईयों वंबहनों पुन्या तील माज्या सर्व लाड़क्या बहनीना आणी लाड़क्या भावाना माजा नवश्कार दो दिन पहले मुझे कई बड़ी परियोजनाओं के लोकारपन और सिलान्यास के लिए पूने आना था लेकिन भारी बारिस के चलते वो कारकम रत करना पड़ा उसमें मेरा तो नुक्षान है ही क्योंकि पूने की कण कण में राष्ट्र भक्ती है पूने के कण कण में समाज भक्ती है ऐसे पूने में आना वो अपने आप में कुर्जावान बना देता है तो मेरा तो बड़ा लौस है कि मैं आज पूने नहीं आप आ रहा हूँ लेकिन अप टेक्नोलोजी के माध्यम से आप सभी के दर्सन करने का मुझे सवभागी मिला है आज पूने की ये धर्ती भारत की महान विबुतियों की परिणा भूमी महाराज्च के विकास के नए अध्याय की साक्षी बन रही है अभी डिस्ट्रिक कौर्ट से स्वार गेट सेक्षन रूट का लोकारपन हुआ है इस रूट पर भी अम मेट्रो चलना शुरू हो जाएगी स्वार गेट कात्रत सेक्षन का आज सिलान्याज भी हुआ है आज ही हम सब के स्रधे क्रांती जोती सावित्रिबाई फुले मेमोरियल की नीव भी रखी गई है उने शहर में ईज अफ निविंग बढ़ाने का हमारा जो सपना है मुझे खुशी है कि हम उस दिशा में तेज गती से आगे बढ़ रहे हैं भाईयों बहनों आज भगवान विठल के आथिरवात से उनके भक्तों को भी स्नेह उभार मिला है सोलापूर को सीधे एर कनेक्टिविटी से जोडने के लिए एरपोर्ट को अफग्रेड करने का काम पूरा कर लिया गया है यहां के टर्मिनल बिल्डिंग की ख्षमता बढ़ाई गई है यात्रियों के लिए नई सुविधाएं तैयार की गई है इसे देश बिदेश हर स्तर पर बिठोबा के भक्तों को काफी सुविधा होगी भगवान विठल के दर्सन करने के लिए लोग अप सीधे सोलापूर पहुंच सकेंगे यहाँ व्यापार कारोबार और परियेटन को भी बढ़ावा मिलेगा मैं महाराष्ट के लोगों को आप सबको इन सभी विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ शुपकामनाई देता हूँ साथियों आज महाराष्ट को नए संकल्पों के साथ बड़े लक्षों की जरुरत है इसके लिए हमें पूरे जैसे हमारे शहरों को प्रगति का अर्बन डेवलप्मेंट का सेंटर बनाना जरुरी है आज पूरे जिस गती से आगे बढ़ रहा है यहाँ जनसंख्या का दबाव भी उतनी ही तेजी से बढ़ रहा है पूरे की बढ़ती जनसंख्या शहर की स्पीड को कम न करे बलकि उसका सामर्थ बढ़ाए है इसके लिए हमें अभी से कदम उठाने की जरूरत है यह तब होगा जब पूरे का पब्लिक ट्रांसपोर्ट आधुनिक होगा यह तब होगा जब शहर का विस्तार तो हो लेकिन एक छेत्र की दूसरे से कनेक्टिविटी बहतरीन रहे है आज महायूती की सरकार इसी सोच और एप्रोज के साथ दिन रात काम कर रही है साथियों पूरे की आधुनिक जरुवतों को ध्यान में रखते हुए बहुत पहले से काम किये जाने की जरुवत थी पूरे में मेट्रो जैसा एडवांस ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम बहुत पहले आ जाना चाहिए था लेकिन दुर्भाग्य से बीते दसकों में हमारे देश के शहरी विकास में प्लानिंग और विजन दोनों का अभाव रहा अगर कोई योजना चर्चा में आती भी थी तो उसकी फाइल ही कई कई वर्षों तक अठकी रहती थी अगर कोई योजना बन भी गई तो भी एक-एक प्रोजेक कई-कई दसकों तक लटका रहता था उस पुराने वर्ष कल्चर का बहुत बड़ा नुक्षा हमारे देश को महराश्चर को और पूने को भी हुआ आप याद करिए पूने में मेट्रो बनाने की बात सबसे पहले दो हजार आठ में शुरू हुई थी लेकिन दो हजार सोला में इसकी आधार सिला तब रखी गई जब हमारी सरकार ने अर्चनों को हटा कर तेजी से निर्णय लेना शुरू किया और आज देखिए आज पूने मेट्रो रप्तार भी भर रही हैं और उसका विस्तार भी हो रहा है आज भी एक और हमने पुराने काम का लोकारपन किया है तो साथ ही स्वार गेट से कात्रज लाइन का सिलान्याज भी किया है इसी साल मार्ट में मैंने रुबी हाल क्लीनिक से रामवाडी तक मेट्रो सेवा का लोकारपन भी किया था 2016 से अब तक इन साथ आठ वर्षों में पूरे मेट्रो का ही विस्तार इतने रूट्स पर काम की ये प्रगती और नए सिलान्याज अगर पुरानी सोच और कार्यपद्दती होती तो इन में से कोई भी काम पूरे नहीं हो पाते पिछली सरकार तो आठ साल में मेट्रो का एक पीलर भी खड़ा नहीं कर पाई थी जबकि हमारी सरकार ने पूरे में मेट्रो का आधुनिक नेट्वर्क तैयार कर दिया है साथियों राज्य की प्रगती के लिए विकास को प्राफिकता देने वाली सरकार की निरंतरता जरूरी होती है जब दब इसमें रुकावट आती है तो महराष्ट को बड़ा नुक्सान उठाना पड़ता है आप देखिए मेट्रो से जुड़े प्रोजेक्ट हो मुंबई अमदाबाद बुलेट ट्रेड हो या किसानों के लिए सींचाई से जुड़े कई महतोपुन काम हो डबल इंजिन सरकार से पहले महाराष्ट के विकास के लिए जरूरी ऐसे कितने ही प्रोजेक्ट्स डिलेल हो गए थे इसी का एक और उदारण है बिड़किन इंडस्ट्रियल एरिया हमारी सरकार के समय मेरे मित्र देवेंद्र जी ने और इक सिटी की संकल्पना रखी थी उन्होंने दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कोरिडोर पर शिंद्रा बिड़किन इंडस्ट्रियल एरिया की नीव रखी थी नेश्नल इंडस्ट्रियल कोरिडोर डेवलोप्मेंट प्रोग्रेम के तहत इस पर काम होना था लेकिन बीच में ये काम भी ठप हो गया था अब सिंदेज के नेत्रों तो मैं डबल इंजिन सा कार ने उन अडचनों को भी हटाने का काम किया है आज यहां बीड़किन इंडस्टियल नोड को भी राष्ट को समर्पित किया गया है छत्रपती संभाजी नगर में लगभग आठ हजार एकड में बीड़किन इंडस्टियल एरिया का विस्तार होगा कई बड़े बड़े उद्योगों के लिए यहां जमीन एलोट हो गई है इससे यहां हजारों करोड का निवेश आएगा इससे हजारों युवाओं को रोजगार मिलेगा निवेश से नोकरी पेदा करने का यह मंत्र आज महाराष्ट में युवाओं की बड़ी ताकत बन रहा है विक्सित भारत के सिखर पर पहुंचने के लिए हमें कई पड़ाव पार करने हैं भारत आधुनिक हो भारत का मोडनाइजेशन भी हो लेकिन हमारे मुल्भुत मुल्यों के आधार पर हो भारत विक्सित भी हो विकास भी करे और विरासत को भी गर्व के साथ लेकर आगे बढ़े भारत का इंफ्रासेक्टर आधुनिक हो और ये भारत की आवशक्तों और भारत की प्राथिक्तों के आधार पर हो भारत का समाच एक मन एक लक्ष के साथ तेज गती से आगे बढ़े इन सारी बातों को ध्यान में रखकर हमें आगे चलना ही है महाराष्टर के लिए भी जितना जरूरी फ्यूचर रेडी इंफ्रासेक्टर है उतना ही जरूरी है कि विकास का लाप हर वर्ग तक पहुँचे ये तब होगा जब देश के विकास में हर वर्ग हर समाज की भागीदारी होगी ये तब होगा जब विक्षित भारत के संकर्प को नेत्रूत देश की महलाएं करेगी समाज में बदलाव की जिम्मेदारी जब महलाएं उठाती है तो क्या कुछ हो सकता है महाराष्टर की धर्ती तो इसकी साक्षी रही है इस धर्ती ने और इस धर्ती से सावित्री भाई फुले ने महलाओं की सिक्षा के लिए इतना बड़ा अंदोलन शुरू किया था यहां बेहन बेटियों के लिए पहला स्कूल खोला गया था इसकी स्मृती को इस विरासत को संजो कर रखना जरूरी है आज मैंने देश के उसी प्रथम गल स्कूल में सावित्री भाई फुले मेमोरियल की आधार सिला रखी है मुझे खुशी है कि इस मेमोरियल में एक स्कील डवलप्मेंट सेंटर लाइब्रेरी और दूसरी जरूरी सुविधाओं का निर्मार भी किया जा रहा है ये मेमोरियल सामाजिक चेतना के उज्जन आंदोलन की इस मृत्यों को जीवन्त करेगा ये मेमोरियल हमारे समाज को हमारी नई पीड़ी को प्रेरिना देगा भाई और भेनों आजाजिक के पहले देश में जो सामाजिक हाला थे जो गरीबी और बेदभाव था उन हालातों में हमारी बेटियों के लिए सिख्षा बहुत मुश्किल थी सावीत लिबाई फूले जैसी विभुतियों ने बेटियों के बंद सिख्षा के दरवाजों को खोला लेकिन आजाजिक के बाद भी कि देश उस पुरानी मानसिक्ता से पूरी तरह मुक्त नहीं हुआ कितने ही ख्षेत्रों में पिछली सरकारों ने महलाओं की एंट्री बंद करके रखी थी स्कूलों में सौचाले जैसी मुल्बुत से विदाओं का भाव था इसके कारण स्कूल होने के बावजुद भी स्कूलों के दरवाजे बेटियों के लिए बं थे जैसे ही बच्चियां थोड़ी बड़ी होती थी उन्हें स्कूल छोड़ना पड़ता था सैनिक स्कूलों में तो बेटियों के एड्मिशन पर रोक थी सेना में ज़्यादातर कारक्षेत्रों में महिलाओं की नियूक्ति पर रोक थी इसी तरह कितनी ही महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान नोकरी छोड़नी पड़ती थी हमने पुरानी सरकारों की उन पुरानी मानसिक्ताओं को बदला पुरानी ववस्ताओं को बदला हमने स्वच्छ भारत अभियान चलाया उसका सबसे बड़ा फाइदा देश की बेटियों को हमारी माता और बेहनों को हुआ उन्हें खुले में सोच से छुटकाना मिला स्कूलों में बनाए गए सोचालों के कारण और बेटियों के लिए अलग सोचालों के कारण बेटियों का ड्रोप आउट रेट कम हुआ हमने आर्मी स्कूल के साथ साथ सेना में तमाम पदों को महिलाओं के लिए खोल दिया हमने महिला सुरक्षा पर कड़े कानून बनाए और इस सब के साथ देश ने नारी शक्ती बंदन अधिनियम के जरिये लोक तंत्र में महिलाओं के नेतरुत्व की गारंटी भी दी है साथियों हमारी बेटियों के लिए जब हर क्षेत्र के दरवाजे खुले तबी हमारे देश के विकास के असली दरवाजे खुल पाए मुझे विश्वास हैं सावित्री भाई फुले मेमोरियल हमारे इन संकल्पों को महिला ससक्ति करण के हमारे इस अभ्यान को और उर्जा देगा साथियों मुझे भरोसा हैं महराष्ट की प्रेणाएं महराष्ट की ये धर्ती हमेशा की तरह देश का मारदर्शन करती रहेंगे हम सब मिलकर विश्षित महराष्ट विश्षित भारत का ही लक्ष पूरा करेंगे इसी विश्वात के साथ आप सभी को एक बार फिर इन महत्वपूत परियोजनाओं के लिए हार दिख बढ़ाई देता हूँ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ माननी ये प्रधान मंत्री जी से अनुरोध है कि वे हरी जंडी दिखा कर स्वारगेट से जिला कोर्ट तक की मेट्रो का शुभारं करे बढ़ा धन्यवाद कर दो दो ख़या है करम जे जो, जो, पूर्जारों से जो, आला है, पिला रादिना, आला है, भी जो, जब फिला, जो, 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 शाज, याजुम्धा दो, जो, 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 साथ।